हेलो एवरिवन, स्वागत है आपका इंडियन होम कुक स्टोरीज यूट्यूब चैनल पर आज हम बनाएंगे चीजी मसाला मैगी ये मैगी बहुत ही चीजी, क्रीमी और टेस्टी बनती है और सबसे बड़ी बात, बहुत ही इजी री और क्विक तो देर किस बात की, let's get started चीजी मसाला मैगी बनाने के लिए हमें चाहिए सबसे पहले मैगी, मैंने यहाँ पर मैगी के टोटल चार पैकेट्स लिए है और मुझे मैगी थोड़ी तूटी तूटी पसंद है, इसलिए मैने इसे तोड़ लिया है आपको अगर आपके मैगी लंबी पसंद हो, तो आप इसे बिल्कुल भी न तोड़े, all up to you मैगी के साथ जो टेस्ट मेकर आता है, हम उसे तो ओवियसली यूज करेंगे ही तो चार मैगी के चार टेस्ट मेकर्स यहाँ पर मै ले रही हूँ उसके अलावा क्योंकि हम चीजी मसाला मैगी बना रहे हैं, इसलिए एक कप चीज, यह प्रोसेस्ट चीज है, आप अपनी पसंद का चीज भी ले सकते हैं उसके बाद हमें चाहिए, ओईल मैगी को तड़का देने के लिए सबजियों मैं मैंने लिया है, एक मीडियम साइज चॉप्ड प्यास, तीन हरी मिर्च, दो स्मॉल साइज टमाटर, दो शिमला मिर्च, तीन टेबल स्पून बारिक कटा हुआ लहसु नद्रक, वन फोर्थ टेबल स्पून गरम मसाला पाउडर, वन थर्थ टेबल स्पून लाल मेज पाउडर, हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर, नमक स्वादनुसा, वन टेबल स्पून सोया सॉस, वन टेबल स्पून विनेगर, एंड लास्टली पानी, तो ये हैं सारे इंग्रीडियंस, अब चलिए मैगी बनाते हैं, सबसे पहले एक कड़ाई ले लिजिए, और उसे थोड़ा हीट होने दीजिए, उसके बाद हम उसमें डालेंगे, करीब चार से पाच टेबल स्पून ओईल, तेल गरम होने के बाद हरी मिर्चाट करें, तुरंत बाद बारी कटा हुआ ले सुनद्रक आड़ कर दे, हलकाँ सा पकाएं और प्याज आड़ कर दे, अब प्याज को थोड़ा सा पिंक होने तक पकाएं और देन चला कर टमाटर आड़ कर दे, अब टमाटरों को सॉफ्ट होने तक पकाएं जब टमाटर सॉफ्ट हो जाएं फिर शिमला मिर्च आड़ कर दे, उसके बाद थोड़ा चलाएं और देन वन फोर्थ टेबल स्पून गरम मसाला पाउडर वन थर्द टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर, वन टेबल स्पून सोया सॉस, वन टेबल स्पून विनेगर, थोड़ा सा सॉल्ट सब मिला दें एक साथ अच्छे से उसके बाद पानी आड़ कर दें अब टेस्ट मेकर आड़ कर दें नाव मैगी आड़ करें मैगी को खोने दें जब मैगी हाफ डन हो जाए तब इसमें चीज आड़ कर दें एंड देन उसे मिक्स कर दें चीज डालने के बाद मैगी में एक अलग सा ही क्रीमी टेक्चर आजाएगा चीज पूरी तरह से मेल्ट हो गई है आप देख सकते हैं इतनी अच्छी खुश्बू आ रही है आविश मैं आपको बता पाती बट फाइनली हमारी चीजी मसारा मागी बिल्कुल तैयार हो गई है कितनी अमेजिंग दिख रही है न अब इसे सर्द करें और इंजॉय करें तो चलिए आपको आज का इस वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर बतायेगा लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब इंडियन होमकोक स्टोरी यूट्यूब चानल प्लीज प्रेस दे बैल आइकन ताकि आपको हमारे सारी वी वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ तिल देन टेक केर बाबाई लव यू ओल